गुड मॉर्निंग बच्चों। तो बच्चों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं syllabus for Jawahar Navodaya Vidyalaya entrance exam for the six class. तो बात करेंगे हम इसके बारे में कि किस तरह का सिलेबस रहने वाला है आपका। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो बात करते हैं सिलेबस के बारे में कि किस तरह का सिलेबस आपका रहने वाला है जवाहर Navodaya विद्यालय के लिए। और जवाहर Navodaya विद्यालय और सैनिक स्कूल सेम सिलेबस रहता है आपका। तो बात करेंगे सिलेबस के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है, एग्ज़ाम की आपकी डेट आ चुकी है। तो जो आपका एग्ज़ाम होगा वो होगा थर्टी अप्रैल को, तीस अप्रैल को, तीस अप्रैल 2022 को। तो आपने तैयारी अपनी अच्छी तरह से कर लेनी है। तो बात कर लेते हैं थोड़ा सिलेबस के बारे में कि सिलेबस किस तरह का रहने वाला है। तो मैं आपको पहले बताता हूँ पेपर कितने नंबर का आने वाला है और कौन कौन से क्वेश्चन, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएँगे। सिलेबस के बारे में जान लेते हैं पहले कि सिलेबस पे क्या क्या आने वाला है। तो सबसे पहले बात करेंगे तो इसमें जो सबसे पहले है, पहले आपका आएगा मेंटल एबिलिटी वाला। मेंटल एबिलिटी वाला सेक्शन है जिसमें 40 क्वेश्चन पूछे जाएँगे और 50 नंबर के होंगे और एक घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा उनको करने के लिए। अब मेंटल एबिलिटी में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएँगे, जो आपने क्वेश्चन 5th class में पढ़े हैं, जैसे आपने शेप्स, इसके सर्कुलेशन शेप्स वाले पढ़े हैं या आपने जो क्वेश्चन पढ़े हैं फिगर्स वाले, मैक्सिमम फिगर्स वाले क्वेश्चन पूछते हैं। आपको कोई फिगर्स दे दी जाएगी, आपको तीन फिगर दे दी जाएँगी, आपने चौथी फिगर बतानी है किस तरह के आंसर वाली किस तरह की फिगर बनेगी वो, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएँगे। और आपने मतलब एंगल्स कितना रोटेट करेंगे हम, जैसे हमारे पास कोई फिगर दी होगी, हमने इसको रोटेट करना है एंगल वाइज, उसमें या तो एंगल रोटेट करेंगे, मतलब इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएँगे आपके फिगर्स वाले कि आप नेक्स्ट वाली फिगर्स किस तरह की होगी। ठीक है, सेकंड आपका आने वाला है मैथमेटिक्स, अर्थमेटिक मीन्स मैथमेटिक्स का आने वाला है, जिसमें ट्वेंटी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे और वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स के होंगे और टाइम होगा थर्टी मिनट्स। ठीक है, और लास्ट वाला जो सेक्शन है आपका लैंग्वेज सेक्शन, इसमें आपने आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों के, इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाएँगे बेसिकली आपकी कॉम्प्रिहेंशन टाइप के, आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा उसमें से क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो यहाँ से बीस क्वेश्चन पूछे जाएँगे और टोटल पच्चीस मार्क्स के होंगे, ट्वेंटी फाइव मार्क्स के होंगे और टाइम सेम थर्टी मिनट्स होगा इसके लिए। ठीक है, तो टोटल यहाँ पे क्वेश्चंस होंगे, टोटल क्वेश्चन बनेंगे आपके eighty question, forty mental ability के, ट्वेंटी क्वेश्चन अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के, मतलब अर्थमेटिक के, मैथमेटिक्स के, और ट्वेंटी क्वेश्चन आपके आएँगे लैंग्वेजेस के, मतलब जो हिंदी इंग्लिश के लैंग्वेज मतलब कॉम्प्रिहेंशन वाले क्वेश्चंस आएँगे आपको। तो टोटल हो गए एट्टी क्वेश्चन। और मार्क्स की बात करें तो जो आपके फोर्टी क्वेश्चन होंगे मेंटल एबिलिटी में होंगे पचास नंबर के, मतलब हर एक क्वेश्चन आपका वन पॉइंट फाइव मार्क्स का होगा, डेढ़ मार्क्स का होगा, ठीक है। अर्थमेटिक में बीस क्वेश्चन आएँगे पच्चीस नंबर के। लैंग्वेज में आपके हिंदी और इंग्लिश का जो भी आएगा वो पच्चीस मार्क्स का आएगा और टोटल आपका जो पेपर होगा हंड्रेड मार्क्स का होगा और जो टाइम ड्यूरेशन होगा वन ट्वेंटी मिनट्स का होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा बात कर लेते हैं सिलेबस के बारे में कि किस तरह का आपका सिलेबस रहने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे मेंटल एबिलिटी में। अब मेंटल एबिलिटी में जो आपका सिलेबस रहने वाला है, जैसे ऑड वन आउट, आपने बताना है कि कौन सा इसमें से अलग दिख रहा है। आपको तीन फिगर दे दी जाएँगी या चार फिगर दे दी जाएँगी, आपने उनमें से बताना है कि कौन सी फिगर अलग दिख रही है। और पैटर्न कंप्लीशन, आपने पैटर्न को कंप्लीट करना है। जैसे हमारे पास कोई स्टार बन रहा है, अगले वाले में कुछ और पैटर्न बनेगा, जैसे यहाँ पे फिगर ऐसी है, नेक्स्ट वाले में इस तरह से होगी, मतलब फिगर अलग अलग दे दी जाएँगी, उनको आपने कंप्लीट करना है। और फिगर मैचिंग वाला होगा कि आपको क्वेश्चन में फिगर दे दी जाएँगी, आंसर में भी फिगर दे दी जाएँगी, आपने उनको मैच करना है, ठीक है। नेक्स्ट वाले में जैसे फिगर सीरीज कंप्लीशन सीरीज वाला होगा, एनालॉजी होगी आपकी, ज्योमेट्रिकल फिगर्स हो जाएँगी। मैक्सिमम आपका जो है वो शेप्स वाला है, फिगर्स वाला है, उनको अपने फिगर्स को बताना है। एक आपका मिरर इमेज वाला है कि कौन सी मिरर इमेज बन रही है, हम आपके पास एक फिगर दी जाएगी, आपने उसकी मिरर इमेज बतानी है। उसके बाद punched hole pattern, folding and folding वाला हमने कर रखा है 5th class में, स्पेस विजुअलाइजेशन, एम्बेडेड फिगर्स। तो ये था हमारे पास मेंटल एबिलिटी वाला, जो कि 40 नंबर का होने वाला है। चालीस क्वेश्चन होंगे, 50 नंबर का होने वाला है, तो इसको आपने अच्छे से कर लेना है। सेकंड आपका है सिलेबस मैथमेटिक्स का, जो अर्थमेटिक का सिलेबस होने वाला है आपका। अर्थमेटिक में जो आपने शुरू में मतलब आपका जो first second third fourth fifth class तक जो भी आपका सिलेबस है उसी में से क्वेश्चन पूछे जाएँगे। अब नंबर एंड न्यूमेरिक सिस्टम के बारे में थोड़ा सा नंबर्स के बारे में आपको बताना चाहिए कि नेचुरल नंबर क्या होते हैं, होल नंबर्स क्या होते हैं, और जैसे प्राइम नंबर्स के बारे में पता होना चाहिए, इंटीजर्स क्या होते हैं, इस तरह से नंबर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और four fundamental operations on whole numbers, अब जो फंडामेंटल ऑपरेशन आपके हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, इस तरह के जो आपको जो ऑपरेशन हम यूज करेंगे वो आपको सभी आने चाहिए। जैसे टू प्लस थ्री पूछिए लाएगा फाइव, उस तरह से मतलब क्वेश्चन पूछ लिए जाएँगे आपके, मतलब ऑपरेशंस आपको आने चाहिए। टू डिवाइड बाई थ्री इस तरह से क्वेश्चन, या फिफ्टी डिवाइड बाई फोर, इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएँगे। ओके, नेक्स्ट आपका है फ्रैक्शनल नंबर। फ्रैक्शनल नंबर आपने देखे पढ़े हैं, फ्रैक्शनल नंबर्स के बारे में पूछ लिए जाएँगे, जैसे फ्रैक्शन वाले जो कि बटे की फॉर्म में होते हैं हमारे पास, और फोर फंडामेंटल ऑपरेशन उनके ऊपर। जैसे हमारे पास क्वेश्चन कोई एग्जांपल लेते हैं, जैसे हमारे पास क्वेश्चन है two upon five plus three upon five इन दोनों को हमने क्या करना है? ऐड करना है। तो ये हमारे पास ऑपरेशन लग गया एडिशन वाला। अब इसी तरह के चार ऑपरेशन सब्ट्रैक्शन भी हो सकता है मल्टीप्लिकेशन हो सकता है डिवीज़न हो सकता है। ठीक है? ये ऑपरेशन आपको आने चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे जो नेक्स्ट इसके बारे में है फैक्टर्स के बारे में और multi multiple including their properties अब फैक्टर्स में जो मेन आपका है कि मल्टीपल्स और फैक्टर्स आपने पढ़ रखे हैं कि किस तरह के फैक्टर्स बनेंगे इसके, आपको नंबर दे दिया जाएगा, उसके अपने फैक्टर्स निकालने हैं। आपने फैक्टर ट्री से भी पढ़ा है कि किस तरह से निकालने हैं, जैसे आपके पास कोई नंबर है, जैसे थर्टी सिक्स है, उसको अपने फैक्टर निकालने हैं तो किस तरह के फैक्टर बनेंगे? सिक्स सिक्स चा थर्टी सिक्स इस तरह से फैक्टर ट्री से निकाल सकते हैं टू थ्री जा टू थ्री इस तरह से फैक्टर निकाल सकते हैं, ठीक है? नेक्स्ट आपका है LCM and HCF LCM and HCF आपने देख रखा है फैक्टर्स के सेम जैसे फैक्टर्स निकालते हैं उसी तरह से निकालना है एलसीएम और HCF LCM least common multiple और HCF highest common factor okay next आपका जो है decimals and fundamental operation on them आपने डेसिमल्स के बारे में बताना है और उसके जो ऊपर जो फंडामेंटल ऑपरेशन लगते हैं फंडामेंटल ऑपरेशन वही है आपके एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन डिवीज़न जैसे आपके पास क्वेश्चन दे दिया जाएगा one one point two plus two point three इनको आपने ऐड करना है, ठीक है? तो ये जाएगा हमारे पास one plus three plus two five और थ्री पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो आपको डेसिमल को भी ऐड करना आना चाहिए सब्ट्रैक्ट करना चाहिए मल्टीप्लाई करना आना चाहिए डिवाइड करना चाहिए। उसके बाद प्रॉफिट और लॉस के क्वेश्चन पूछ लिए जाएँगे आपके। आपको दे दिया जाएगा कि मतलब नंबर्स दे दिए जाएँगे या आपके पास कुछ जनरल प्रॉब्लम दी जाएगी, आपने वहाँ पे प्रॉफिट और लॉस निकालना है। उसका सिंपल इंटरेस्ट आपने निकालना है। सिंपल इंटरेस्ट का होता है, कैसे निकालते हैं? सिंपल इंटरेस्ट हम निकालते हैं principal into rate into time upon hundred. इस तरह से हम निकालते हैं सिंपल इंटरेस्ट। उसके बाद डिस्टेंस के बारे में क्वेश्चन पूछ लिए जाएँगे और उसके बाद टाइम और स्पीड के बारे में, टाइम और स्पीड के बारे में। अब conversion of fraction into decimal, आपने फ्रैक्शंस को डेसिमल में कन्वर्ट करना है और डेसिमल को भी फ्रैक्शन में चेंज करना है, ठीक है। वाइस वर्सा मतलब इसका उल्टा। उसके बाद applications of number in measure, length वाले, मास वाले, कैपेसिटी वाले, कि आपने किसी चीज को कैसे मेजर करना है, आपको पता नहीं चाहिए कि वन के जी में कितने ग्राम होते हैं, इस तरह से मतलब मास के बारे में, कैपेसिटी के बारे में, लीटर के बारे में, दूध को कैसे मेजर करते हैं, लीटर में करते हैं, जैसे तेल को लिक्विड, जो भी लिक्विड चीज होती है उसको हम, उसकी कैपेसिटी होती है उसको हम लीटर्स में कन्वर्ट करते हैं, उसको मेजर करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट syllabus है इसी में आपका आएगा टाइम। टाइम से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, टाइम से मनी वाले क्वेश्चन, अप्रोक्सीमेशन। अब अप्रोक्सीमेशन वाला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, जो भी आपके मतलब एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन उसी में से आता है। कोई एक्सप्रेशन आपको दी जाएगी, आपने उसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है। जैसे आपके पास दिया जाएगा 1.2 प्लस 5.8, अब इसको 1.2 को अप्रोक्सीमेटली 1 मानो और 5.8 को 6 मानो, जो इसके नज़दीक है। तो अप्रोक्सीमेटली इसका आंसर आ जाएगा 7 जिस तरह से आपने इसको करना है, ठीक है? उसके बाद अगले वाला हमारे पास है सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन भी आपको आनी चाहिए। सिंप्लीफिकेशन आप कर, आपने कर लिए पहले, ठीक है? कि, कि नंबर को सिंप्लीफाई करना। परसेंटेज के बारे में दिया गया है, एप्लीकेशन उसकी, पेरीमीटर, एरिया और वॉल्यूम। पेरीमीटर आपको पता है, पेरीमीटर किसी चीज़ का परिमाप, किसी चीज़ की बाउंड्री, एरिया मतलब कितना वो ऑक्यूपाई ऑक्यूपाई करता है, वॉल्यूम के बारे में कितना उसमें आ सकता है, कैपेसिटी कितनी है उसकी।
और लास्ट सेक्शन है आपका लैंग्वेज सेक्शन, जिसमें आपका ग्रामर और कॉम्प्रिहेंशन वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे।